आपसे क्वेश्चन पूछना था कि दाऊद मरा कि नहीं मरा?
सर उस वक्त भी नहीं मरा था, जब मैंने न्यूज़ दी थी मैंने कहा था कि उसकी तबीयत खराब हुई है, मैंने किसी जगह नहीं कहा कि वो मरा है। साथ मैंने ये भी कहा था कि न्यूज़ कंफर्म नहीं है, मुझे नहीं पता कि लोगों के इतने दिल में वो बसता है कि लोगों ने जो है वो इतने इतना माइंड कर लिया उस, इस बात को, कैसा कैसे हो गया।
चलो को मरा कि नहीं मरा, लेकिन मैंने देखा कि जैसे ही हमारा राम मंदिर बना, बहुत पाकिस्तानियों के जो है वहाँ से कॉल्स आने शुरू हो गए, मैसेजेस आने शुरू हो गए, इवन की इनविटेशन आने शुरू हो गए कि जी आपने बड़ा ही गलत काम किया है। और मैंने कहा यार देश हमारा, जगह हमारी, हम जो मर्जी करें, भी आपने जो वहां पर मंदिरों का किया है, हम यहाँ पे मस्जिदों का कर रहे हैं, बात खत्म। आपको जब हमने तो कभी प्रोटेस्ट किया नहीं, आपने जितने मंदिर तोड़े हैं, हमने एक तोड़ी है, बाकी भी तोड़ देंगे यहाँ पर जितने भी हैं, और हम अपना कब्जा वापस ले लेंगे जो आपने लिया हुआ है। तो इसलिए राम मंदिर तो हमने बनाना था, बना भी दिया है। एंड क्या मोमेंट था वो। देखिए ठीक है, पाकिस्तानी होकर मैंने आपको बताना था हल्का सा कि वहां पर क्या है, रुदाली गैंग आपका लगा हुआ है, हमें फर्क नहीं पड़ता, बट हमारे जहां पर जो जश्न मनाया गया है, हमने आज तक भी, मैंने भी पूरी लाइफ में दिवाली देखी है, न्यू ईयर की सेलिब्रेशन देखी हैं, बहुत कुछ होता देखा है। हमने वर्ल्ड कप के फाइनल जीते हुए भी देखे हैं, उसके बाद भी दिवाली देखी है, लेकिन जो इस बार हुई है राम मंदिर के बाद, उसका मुकाबला ही नहीं था। It was unprecedented. हमने कभी देखा नहीं है कि पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में लोग इकट्ठे हो जाएं एक मोमेंट के लिए। कोई जैसे एक डिविजन्स होती हैं सोसाइटी के अंदर, आपके भी हैं, शिया सुन्नी का एक डिफरेंस है, पुख्तून वाले अलग हैं, आपके तो चलो सारे अलग अलग हैं एक दूसरे से, लेकिन हमारे यहाँ पर वो सारा कुछ खत्म होकर एकजुट होकर पूरा कंट्री आ गया था। It was something heartening to see and मुझे लगता है कि ये मोमेंट्स बार बार आने चाहिए हमारे देश में। और आपने तो वैसे भी चार पाँच सौ बड़े बड़े हमारे मंदिर ऐसे हैं जो कब्जे करके आपकी कम्युनिटी ने कर लिए थे, इसलिए that means चार सौ पाँच सौ बार अभी हमें ऐसी खुशियां बार बार मिलने वाली हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन सर खैर पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने ज़रूर एतराज़ किया, वो भी दो तीन दिन बाद उनको होश आया, लेकिन पब्लिक की तरफ से इस किस्म का रिस्पांस नहीं आया। इनफैक्ट आपके कई टीवी चैनल्स ने बताया कि पाकिस्तान की तरफ से सिंध से जो है वो पानी भी भेजा गया और साथ जो है वो राम जी के जो वो ड्रेसेस जो भेजे जाते हैं तो वो, और इस तरह से कई चीज़ें जो हैं वो सिंध से भेजी गई। मेरे अपने घर में जो है वो लंच मैंने उसी दिन ऑर्गेनाइज किया था, हिंदू कम्युनिटी आई थी। तो आप सबको एक ही लाइन में नहीं खड़ा किया जा सकता। हाँ ये ज़रूर है कि ज़ाहिर है गवर्नमेंट का अपना एक होता है तो उन्होंने वो स्टेटमेंट दिया, या गवर्नमेंट चैनल्स पे अगर कोई काम करता है या इवन टीवी चैनल्स पे जो लोग काम करते हैं, मैंने मैं भी कर चुकी हूँ काफी टाइम, तो उस वक्त हमें डिक्टेशन दिया जाता था कि आपने ये बोलना है और आपने ये नहीं बोलना है, और इसी वजह से बहुत से लोग मेरे जैसे जो है हमने टीवी चैनल्स को छोड़ भी दिया। लेकिन सर आप अगर सबको एक ही लाठी से हाँकेंगे तो वो तो सही नहीं होगा। लेकिन ये ये भी बताइए साथ ही कि सर स्टॉक एक्सचेंज की अगर हम बात करें तो हांगकांग को जो है पीछे छोड़ दिया है भारत ने और अब फोर्थ नंबर पे जो है आप लोग चले गए हैं। कैसे देख रहे हैं आप इस सक्सेस को? आपको क्या लगता है कि ये इकोनॉमी की वजह से ऑफ कोर्स, क्या क्या कहेंगे आप?
देखिए, मैं बैठा हूँ चाइना में और चाइना में सर के ऊपर हाथ रख के बैठे हुए हैं क्योंकि इनकी जो स्टॉक मार्केट है वो नीचे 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 गिरते गिरते हमें लगता था ये पाताल लोक तक पहुंच गई है। अब उसके नीचे भी कोई लोक है वो भी वहां तक भी पहुंच गए जिसका हमने नाम भी सुना नहीं था। ये हालत है स्टॉक एक्सचेंज की यहाँ पर और भारत में रुकने का नाम ही नहीं ले रही। और अभी तो राम मंदिर बना है, अभी तो एक दिन निकला है राम मंदिर बनने के बाद।
हम्म।
हमें पता था कि जिस दिन राम मंदिर बन जाएगा हमारी इकोनॉमी को बूस्ट मिलने वाला है। रीजन बीइंग हमारी सनातन की एक अपनी पॉलिसी है एक इकोनॉमी को चलाने के लिए। ये सनातन इकोनॉमिक्स है, ये काम करेगी और इसके बाद ये ऊंचाइयों पे छूती जाएगी। हमारी जितनी भी कंपनीज हैं उसका भी जो मार्केट के अंदर परफॉर्मेंस है बढ़ता जा रहा है, प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, इकोनॉमी बढ़ेगी तो कंपनी के माल भी बिकेगा, प्रॉफिट भी बिकेंगे और प्रॉफिट भी बढ़ेंगे, उससे स्टॉक मार्केट भी बढ़ने वाली है। हांगकांग के अंदर मातम है कि भाई हमने इतनी देर अपनी पोजीशन को बना के रखा, ये भारत कहाँ से आ गया नीचे से, एक मंदिर क्या बन गया, आपने हमारी स्टॉक मार्केट ही पीछे कर दी।
हम्म।
मैं बार बार लास्ट ईयर बोल रहा था 2023 में कि दुनिया बोलती है कि हम 2028 में थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनेंगे। Me I am economist, मैं जानता हूं चीजों को कैसे नंबर्स की गेम होती है। मैंने लास्ट ईयर बोला था और आपके शो के ऊपर भी बोला था कि अगले साल तक दिसंबर 2024 तक हम थर्ड लार्जेस्ट बन जाएंगे। मेरा अपना पूरा अनुमान है, हम बहुत ज्यादा पीछे नहीं है अगर हम जर्मनी और जापान की बात करें। स्टॉक में अपने इकोनॉमी में as far as GDP is concerned we are going to cross them this year itself. और इसके बाद रह गया स्टॉक, ये स्टॉक मार्केट। आप सोच के देखिए जितनी हमारी जीडीपी है उससे ज्यादा की तो हमारी स्टॉक मार्केट आज की डेट में। ये भी होता नहीं है। चाइना की जो इकोनॉमी है और जो स्टॉक है 50% है स्टॉक मार्केट यहाँ की इकोनॉमी के, और हम हम लोग 100% को क्रॉस कर गए हैं। क्या आप कभी सुना है ऐसा? सिर्फ जब अमेरिका है जिसके अंदर उनकी स्टॉक मार्केट उनकी इकोनॉमी से ज्यादा है। सो that shows कि भारत अब उस एलीट ग्रुप में पहुंच रहा है जहां पर अब हम अपने आप को गरीब कंट्री नहीं बोल सकते जैसे 10 साल पहले बोलते थे। Now we are a developing country, not a poor country and not a super poor country also, जो कि कभी भी गिर सकती है। कई कंट्रीज होती हैं जो कभी भी लुढ़क सकती हैं, गिर सकती हैं, अगर कहीं से आईएमएफ से पैसे पूसे ना आए तो। हम उस किसी भी कैटेगरी को बिलोंग नहीं करते। हम आते हैं अब super super good country, good country who is rising, जो कभी भी तीसरे नंबर पे आ जाएगी। स्टॉक मार्केट भी अब तीसरे नंबर पर आने की कगार के ऊपर है। That means कि अब आगे बल्ले बल्ले है, अब राम राज्य लेकर ही आएंगे हम लोग।
बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन सर ये जो इकोनॉमी आपकी बेहतर हुई है, पहले भी थी लेकिन इतनी ज्यादा नहीं थी। उसमें बहुत से लोगों का कहना ये है कि क्योंकि मोदी जी और अमित शाह साहब जो हैं उन, उन दोनों का गुजरात से ताल्लुक है और गुजरात की जो फैमिलीज होती हैं वो हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी जो गुजराती फैमिलीज हैं वो बिजनेस में बहुत आगे हैं। आपको लगता है क्या एक रीजन ये भी है कि जिसकी वजह से उन्होंने फोकस रखा बिजनेस के ऊपर?
गवर्नमेंट ने, आप, आपकी गवर्नमेंट ने।
आर्ज आर्ज आरज़ू जी, मैंने आपको एक बार सजेशन दिया था कि अगर आपको अपनी इकोनॉमी यानी कि पाकिस्तान की, वैसे तो डेवलपमेंट से आपकी कंट्री को कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी अगर किसी को अकल आ जाए, वो कहेगी हमने अपनी इकोनॉमी बढ़ानी है, आपको कोई ना कोई जैन भाई लेना पड़ेगा।
हम्म।
हम सारे गुजरात से आते हैं, मेरे भी फोर फादर्स गुजरात से हैं, ठीक है, बाद में हम लोग पंजाब में शिफ्ट हो गए।
हम्म।
तो हम लोगों के ब्लड के अंदर बिजनेस करना यू नो एक एक तरह से जिसको बोलते हैं जीन्स के अंदर है। तो अ, वही काम ये हमें अपने मोदी जी हैं, अमित शाह हैं, कोई भी हैं, ये सारे के सारे भी उसी मिट्टी से आते हैं।
हम्म।
बिजनेस करना कंट्री को, देखिए कंट्री भी एक बिजनेस की तरह है, हाउ टू राइज, नंबर्स की गेम है सारी, और ये बहुत अच्छी तरह से जानते हैं।
हम्म।
हमारे पास बहुत बड़े बड़े, जैसे आपके पास भी है ना, ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए भी प्रधानमंत्री आपने रखे वाले, तो वो कुछ कर नहीं पाए। तो हमारे पास भी यहाँ पर बहुत बड़े बड़े आईएमएफ से यू नो इकोनॉमिस्ट थे, वर्ल्ड बैंक में काम किया होता, हमारे प्रधानमंत्री भी रहे, वो कुछ भी काम नहीं कर पाए।
हम्म।
उनके टेन्योर के अंदर हमारी कंट्री भी नीचे जाती रही। लेकिन आप ही की कंट्री में लोग बोलते थे, और चाय वाला ये क्या कर लेगा। देख लीजिए, भारत का एक हिंदू बेशक वो चाय वाला था, उसने कंट्री को कहां से कहां ले गया। क्यों? वो ग्राउंड रियलिटीज को समझता है। हमारी जो कम्युनिटी है बड़ी ग्राउंडेड रहती है। हम आपकी तरह नहीं है कि भाई अगर कहीं प्लेन में जाना है तो कमर्शियल प्लेन में नहीं जाएंगे, हम तो प्राइवेट जेट में जाएंगे। ऐसा काम हमारे यहाँ पर नहीं चलता।
हम्म।
हम लोग ग्राउंडेड रहते हैं, ग्राउंड रियलिटीज को समझते हैं और उसके बाद काम करते हैं। इसीलिए जब टॉप से आपको पता है कि मोदी जी करप्शन फ्री हैं, उन्होंने एक भी रुपया ना खाया ना खाने दिया, इसलिए सब भूखे हैं। तो इसलिए वो सारा जो पैसा जुड़ा है, जो करप्शन में पहले जाता था, वो सारा का सारा इकोनॉमी में लगना शुरू हो गया, डेवलपमेंट में लगा है, इसलिए तरक्की की है। और हमें भी गर्व है, फख्र जिसको बोलते हैं आप, कि फख्र है हमें भी अपने प्रधानमंत्री के ऊपर।
हम्म।
वो दस सालों में क्या ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आए हैं। भाई हमने कभी सोचा नहीं था कि भारत में इतनी तरक्की होगी। हमें मालूम था कि कंट्री के अंदर एक पोटेंशियल है, लेकिन तरक्की इतनी जल्दी हो सकती है हमने कभी सोचा नहीं था। और ये बंदे ने इम्पॉसिबल को पॉसिबल करके दिखाया है।
मगर अ, ये भी है सर कि कहा जाता है, वैसे तो हर जगह ही कहा जाता है, हमारे तो खैर कहा ही जाता है कि अ, पैसा पैसे को खींचता है, कि अगर आप जीरो पे चले जाएं तो जीरो से टेन तक आना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन अगर टेन पे हो तो फिर टेन से हंड्रेड पे जाना आसान होता है। आप समझते हैं कि पाकिस्तान क्योंकि जीरो पे चला गया तो अब ये वन से टेन तक नहीं पहुंच पा रहे और इसमें कहीं ना कहीं अ, जो पॉलिसी है, पॉलिसी बनाई जाती है गवर्नमेंट के लिए उसका, या सॉरी कंट्री के लिए, उसका भी कसूर है?
आरजू जी, आपकी प्रॉब्लम ही है कि आप जीरो से दस पे आने की बात करते हैं, क्योंकि दस मतलब कि दस नंबरी। आपने हमेशा ही दस नंबरी वाला काम करने की कोशिश करी है, इसीलिए आपका भट्टा बैठा हुआ है।
आप प्लीज एक पे आइए, पहले दस नंबरी बनने की कोशिश मत कीजिए। आपके मुंह से भी दस नंबरी निकला, देखिए ये भी जीन्स का पार्ट होता है। हमारे यहाँ पे हम कभी भी दस नंबरी बनने की कोशिश नहीं करते। हम करते हैं कि जीरो से पहले वन कैसे आए, वन के बाद मल्टीप्लाई करना बड़ा आसान होता है। हम दस के बाद दस की बात ही नहीं करते, हम एक के बाद ग्यारह पे पहुंचते हैं, एक और एक ग्यारह। तो वो चीज आपको सीखनी पड़ेगी। आप दस नंबर को छोड़ दीजिए, तभी आपकी कंट्री का कुछ होगा। अभी तक पचहत्तर सालों में आपने दस नंबरी काम ही किया, कभी अमेरिका के साथ, कभी रशिया के साथ, कभी तालिबान के साथ, कभी अपने लोगों के साथ। इस चीजों से बाहर निकलेंगे तभी कुछ होगा। और आपको ये जो आपने जुर्म रहा है ना, वो लाहौरी यही चलाएगा कंट्री को, इससे बाहर निकल के जैन भाई को ले आइए, छह महीने में आपकी कंट्री को बाहर निकाल देंगे।
कल भी मैं वो दस नंबरी से मुझे याद आया, मनोज कुमार जी की मूवी है दस नंबरी, <laughs> वो देखने की नाकाम कोशिश कर रही थी मैं, पंद्रह मिनट के बाद मैंने तो बर्दाश्त नहीं हुई वो पिक्चर, <laughs> मैंने हाथ जोड़ के बंद कर दिया, मैंने कहा नहीं देखी जा रही।
तो आपकी कंट्री में तो पचहत्तर साल से ये दस नंबरी मूवी चल रही है, कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं आप लोग? आपको एक ही काम कर रहा है, हमारा आदमी इमरान खान जिसने सौ करोड़ रुपए लिए थे हमारे से, उसको वापस ले आइए, वो आपकी कंट्री को कहीं से कहीं ले जाएगा।
मैंने उसको हाँ, ऐसा ऐसा बिल्कुल है, हो भी सकता है। लेकिन इलेक्शंस होने जा रहे हैं सर दोनों कंट्रीज में, और हमारे यहाँ तो नेक्स्ट मंथ का बताया जा रहा है, <laughs> अभी तक लोग शक कर रहे हैं कि पता नहीं होगा भी कि नहीं होगा। हर दूसरे दिन इंटरनेट स्लो कर देते हैं। मैं तो ट्विटर पे लिख भी देती हूँ आज कौन मर गया। तो वो मैं ये <laughs> पूछ रही थी कि अब क्या भी इलेक्शन होने वाला है, मोदी जी भी शेरवानी सिलवा रहे हैं। क्या आपको लग रहा है कि जो अपोजिशन पार्टी है उसको कितना टफ टाइम मिलने वाला है भारत में?
नहीं, मुझे लगता है कि जैसे बांग्लादेश में इलेक्शन हुए थे, हमारी ऑपोजिशन को चाहिए कि उनसे कुछ सीख लें और अपने आप को विड्रॉ कर लें।
हम्म।
That is the best thing which can do कि भी हमने लड़ना ही नहीं है, हम तो उनतीस में लड़ेंगे। इस बार आप खुद ही अपने आप को डिक्लेयर कर दीजिए कि सारी की सारी जो सीटें हैं आपने जीत ली, वही सबसे बढ़िया होगा।
हम्म।
क्योंकि इस बार मुझे लगता नहीं है कि ऑपोजिशन को कोई भी मौका मिलने वाला है। ये गंद भी डालने की कोशिश करें तो भी कुछ नहीं होने वाला। People are not going to stand with them. क्यों? अब हमने एक चीज को टेस्ट कर लिया है, शेर के खून को, दांत को खून लग गया है, तो भारतीयों के अब दांत को खून लग गया है कि स्टॉक मार्केट राइज, कंट्री की जीडीपी राइज, डेवलपमेंट पूरी हो रही है। भाई आपके जो अ, कई लोग हैं जो पाकिस्तान से भारत में आए हुए हैं, अभी भी चक्कर लगा रहे हैं, सेमिनार्स कर रहे हैं, वो हक्के बक्के रह जाते हैं कि कहीं कहीं जगह पर तो ऐसा लगता है कि आप किसी फॉरेन कंट्री में हैं, वेस्टर्न वर्ल्ड में हैं, इतनी तरक्की है। और हमने कई जगह पर तो जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो वेस्टर्न वर्ल्ड से भी बेटर है, बिकॉज नया है। वेस्टर्न वर्ल्ड में तो अभी तीन चार तीस साल चालीस साल पुराना इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया है, हमारा लेटेस्ट है, इसलिए वो सारे के सारे जो जिसको बोलते हैं कि मॉडर्न टेक्निक के साथ बना हुआ है, हर फैसिलिटी है। So we are surpassing in certain areas, certain countries also. So ये चीज है जिसका जिसका टेस्ट हमें मिल गया है, लग गया है, खून लग गया है, अब इसको हम छोड़ने वाले नहीं हैं।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, इस वक्त पूरा देश श्री राम की भक्ति में डूबा हुआ है। सोमवार को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो गई, उसके बाद जो वहां पर भक्त लोगों को जाने का सिलसिला है वो लगातार जारी है और लगातार वहां पर भीड़ बढ़ती जा रही है। और इसको लेकर प्रधानमंत्री समेत योगी आदित्यनाथ, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, जैसा कि आप जानते हैं, उन्होंने लोगों से अपील की है कि आप धीरे-धीरे कर कर जाएं, एकदम से भीड़ वहां पर ना बढ़ाएं। आप सोचिए, एक दिन में पाँच लाख से ज़्यादा लोगों ने भगवान लला के दर्शन किए हैं और उसके बाद ये सब देखने के बाद पाकिस्तानियों की भी के राख हो गई है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी करके कहा है कि चरमपंथियों की भीड़ ने बाबरी मस्जिद को ध्वस्त कर दिया था। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने कहा कि यह दुर्भाग्य है कि भारत के सुप्रीम कोर्ट ने न केवल इस घृणित कृत्य के लिए जिम्मेदार अपराधियों को बरी कर दिया, बल्कि ढाए गए मस्जिद के स्थान पर एक मंदिर के निर्माण की अनुमति दे दी। कंगाली की दहलीज पर खड़े पाकिस्तान की रुचि दूसरे मुल्कों की गतिविधियों पर खास है। पाकिस्तान के अपने मुल्क में क्या हो रहा है, इसके लिए वहां के शीर्ष नेताओं की आंखों पर पट्टी बंधी है। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने कहा कि पिछले इकतीस सालों के विवाद के कारण आज का राम मंदिर का समारोह हुआ। भारत में बढ़ते बहुसंख्यकवाद का संकेत है। यह भारतीय मुसलमानों के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्तर पर हाशिए पर ढकेल देने का प्रयास है। पाकिस्तानियों को सबसे पहले इसका जवाब देना चाहिए कि जिस वक्त बंटवारा हुआ था उस वक्त पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी की जो आबादी थी वो कम से कम पच्चीस से तीस प्रतिशत के बीच में थी। आज की डेट में वहाँ पर एक से दो प्रतिशत हिंदू वहाँ पर बचे हुए हैं। सबसे पहले उनको जवाब इस चीज़ का देना चाहिए कि इतने कम जो हिंदू वहाँ रह गए, बाकी लोग गए कहाँ? इसका जवाब उनको सबसे पहले देना। और क्या रीज़न रहे हैं कि आबादी बढ़ने के बजाय वहाँ पर उनकी संख्या मात्र एक परसेंट रह गई है। और रही बात भारत की, तो यहाँ पर मुस्लिम समाज जिस वक्त बंटवारे के समय केवल पंद्रह बीस प्रतिशत के आसपास था, जिसकी तादाद आज की डेट में बढ़कर तीस से चालीस प्रतिशत के ऊपर रह चुकी है। तो आप हिंदुस्तान के मुसलमानों की चिंता ना करें, क्योंकि यहाँ का मुसलमान बहुत खुश है। और रही बात मंदिर की, पाँच सौ सालों से जो हिंदू हैं उनकी आस्था पर लगातार प्रहार हो रहा था और आज एक नया भारत है जहां पर राम मंदिर बना है। और ये बहुसंख्यक की जीत नहीं है, बल्कि उनकी विनम्रता है। जैसा कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा था कि इसको आप जीत के तौर पर ना लें, इसको आप विनम्रता के तौर पर लें। सनातन धर्म सब धर्मों का सम्मान करता है, लेकिन अपने धर्म के प्रति लड़ना भी जानता है। आप लोगों का क्या कहना है कमेंट करके बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।